हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल पर आप सबका स्वागत है इस वीडियो में आपको हिमालया डीप क्लिंजिन एप्रिकॉट फेस वाश के बारे में बताने वाली हूँ हिमालया के बहुत सारे प्रडुक्स के रिवीव भी हुने में निचार पर डाले हुए है आप चाहे तो भी देख सकते इसका एड़ आपने टीवी पर जरूर देखा होगा क्योंकि हिमालया जो है बहुत सारे प्रडुक्स बनाता है फेस्वाश फेस क्रीम शैम्पू और पुरी जानकारी इसके बारे में देए दूंगे आपको और बी परोस के रिव्यु मैंने में चाल्ड पडाले हुए आप वह भी देख सकते हैं मेरे वीडियो जब अपने फ्रेंट्स और फैम्ली के साथ चेयर भी कर सकते हो और सोचिल मेडिया पर आप मेरे वीडियो शेयर कर जाएगा ताकि मेरे आने वाले नई वीडियो जो है आप तक सबसे पहले पहुँच सके हिमालय हिमालय डीद क्रिंजिं एप्रिकॉट पेश वास यह आपकी ब्लैक हेड्स को प्रिवेंट करेगा ऐसा इन्होंने क्लेम किया हुआ है इसमें एप्रिकॉट और एलेविरा दोनो देश में 1999 से उन्होंने के लिए अच्छे तरके से इनकी पेस्ट फ्रेस का यह करते हैं मैंने अलग अलग तरके हिमालय के फेस वाश और पेसक्रप भी ट्राइक होई हैं बहुती अच्छा रिज़र्स हमारे स्किन पर आता है आप इसे डेली यूज के लिए इसे अपनी च यह जो है सोप फ्री फेश्वास है जी हां बिल्कुल सोप फ्री फेश्वास है पचा से में 70 रुपे का बहुत अच्छा प्रड़क्ट है इसमें एपरिकॉट अलेविला है एपरिकॉट जो है हमारे स्किन से इजीली ब्लैक हेट और वाइट से रिमोग करने में मदद करता है मैं आपको दिखा देती हूँ यह जो है इस तरह से कुलता है बहुत अच्छा प्रड़क्ट है मैं आपको इसे अपने हाथ पर लगा कर भी दिखाती हूँ उससे पहले मैं आपको कुछ जानकारी बता देती ह जो है यहां पर पीछे की दरफ यहां जो है इंचे उप अपना एड्रेस बागरा misin लीए डिया हुआ है टौफी नंबर को का कॉम्बिनेशन है जो जेंटली आपकी स्कीन को एक्सपुलेट करेगा क्लीन करेगा डीप क्लीन करेगा और मॉस्चुराइज भी करेगा इन्हों ने इसमें एप्रिकॉट के ग्रैनुल्स इस्तेमाल किये हुए है बतलब छोटी छोटी पार्टिकल्स इसमें दीख सकते और आपके प्रब्रब आपके कैल और कि क्रेंसमें दूर हो जाएंगे इसमें उन्होंने नीम और लेमन का बी इस्तेमाल किया हुआ है रा आपके जहरी पर और एक्स्ट्रा ओिल है और जादा थेल जाधा तेल है आपकी चहरे पर तो भी इसे रिम्यो करने में मदध करेज़ आधी fossil स्किन को smoot amendment करने में बढ़ी pt आपकी स्किन को स्कुरब करते हैं तो आपकी स्किन ड्राय हो जाएगी रूहिवागी अस्युकित बील्कुल नहीं है। यह अपकी स्कीन को सॉफ्ट और ग्लोइंग भी बनाता है रुम की सुकी नहीं बनाता और आपके स्कीन में जो भी भाइट और ब्लैक हेड़ है उने भी निकालने में मतद करता है बहुत ही अच्छा फ्लेश वास है मैं रोज दिसे इस्तेमाल कर रही हूं आप देख सकते हैं यह जो है बहुत खाली हो गया है यहां तक ही यह बचा है मैंने सोचा खतम होने से पहले आपको इसका रिव्यू दे दू बहुत अच्छा प्रड़क्ट है और आपको इसे इस्तमाल कैसे करना है वो में बता देती हूं आपको जो आपके चेहरे को गिला कर लेना है और पर आपको इसे लगा कर दिखा देती हूं आप इसे जरूर इस्तमाल कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएगा कि आपको यह फेस्वाश कैसा लगा आप इसे किसी भी जनरल स्टोर में सुपर शॉप में खरीच सकते हो वेडिकल स्टोर में भी यह अगर आपको यह नहीं मिल तो आप इसे उनलाइन भी खरीच सकते हो इस वीडियो की नीचे में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी आउनलाइन लिंक दे दूंगी आप इसे ऑनलाइन भी खरिच सकते हो इमालय के बाके के भी बोड़क्स है वो भी आप जो है आउनलाइन खरीच सकते हैं आपके आसपास के दुकान में मिल जाएगा तो भी आप खरीच सकते हो अब मैं आपको इसे हाथ पर लगा कर दिखा देती हूँ कितने अच्छे से यह क्लीन करता है मॉइस्टराइज करता है कुछ भी लगाने से पहले आपको जो है आपकी चेहरे को पूरी दर्गे से गिला कर लेना है दो लेना है चेहरे को एक बार साधे पाने से उसके बाद ही कोई भी फेस वाश फेसक्रब जो है आपको जो है आपके स्कीन पर चेहरे पर लगाना है देखिए इस तरह से इसमें चोटे चोटे पारिकल्ष है, आपरिवट की पारिकल्स है, रेड कलर के हैं, अपिक भारिकल्ष है डीपी कलीन करेगे। उसके बाद ही में इसका रिव्यू आपको दे रही हूँ यह देख सकते हैं आप कितने अच्चे से जो है यह क्लीन कर रहा है मेरी स्किन को इसी तर के यह हलके हातों से आपको आपकी चेहरे पर मसाज करना है और आपकी जो भी ब्लक हेड, वाइट हेड और डेट स्किन सेल्स है वो दूर हो जाएंगे और डेली केर के लिए यह बहुत ही अच्छा है अब मैं आपको इसे दो कर दिखा देती हूँ यह देख सकते हैं आप मैंने मेरे हाथ को दो लिया है मैंने जो है मेरे इस हाथ पर आपको लगा कर दिखाता है अब मेरे दोनों हाथों में फरक आप देख सकते हो कितने अच्छा से यह क्लीन हो गया है बहुत ही सॉफ्ट आपकी स्कीन आपको महसूस होगी आप इसे चैरे पर लगाएंगे तो फर्स्ट वस्ट में ही आपको इसका रिजल्ट आ जाएगा बहुत ही अच्छा फेस्वास है यह माला डिप क्लीजिंग अप्रिकॉट प्रिश्वास आप इसे जरूरी इस्तिमाल क करके देखेगा और मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कीजेगा कि आपको यह वेस्वास कैसा लगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद